प्रदेश के जन्पत मुरादाबाद में कुंद्र की ब्लॉक से जुड़े गांग के ग्रामिन पीछले 23 दिनों से गांगा नदी पर पुल बनाने की मांग को रलेकर धरने पर बैठे हुए हैं इनका रोप है कि आज तक भी परशास्नी का दिकारी उनकी सुत लेने नहीं पहुचा है परदेश के हर नागरिक को जन्पत देने की बात करने वाली योगी सरकार में मुरादाबाद जन्पत का एक इलाका ऐसा भी है जहां पर एक दरजन से ज़्यादा गाम के लोग जिला मुख्याले से इसलही नहीं जुड़ पा रही है क्योंकि उनकी इलाके से गांगर नदी बहती है जिस पर कोई पुल नहीं है उसे पार्क करने के लिए बड़ी ट्यूप सहारा लेना ही एक मात्र विकल्प है दरासल यह इलाका कुंद्रकी ब्लोग के अंतरगत आने वाली जेतिय फिरोजपुर का है जिला परशासन के मादियम से परदेश की योगी सरकार से स्थानिय ग्रामिनों का कहना है कि वो लोग जिला मुख्याले से दूर है उनकी इलाके के ऐसे 20-25 काम है जो पुल ना होने के कारण वर्षों से परशानी जेलते आ रहे हैं अगर उन्हें मुरादाबाज जाना होता है तो 20 किलोमीटर का लंबा रास्ता तैय करना पड़ता है अगर सरकार उनकी मांग को सुनकर पूल का निर्मान कर देती है तो जिला मुख्याले मातर 8 किलोमीटर ही रह जाएगा इन परशासन कारिक ग्रामिनों की माने तो इनके बच्चे अपनी जान हतेली पर लेके बरसाद के दिनों में भी इस ट्यूप से इस स्कूल जाने का मुझबूर होते हैं उनके गाम की लड़किया भी पड़ाई से वन्चित रह जाती हैं क्योंकि किसी कॉलेज में जाने के लिए उसी लंबा रास्ता तैक करना पड़ता है परदर्शन करहे इन लोगों का कहना है कि आज 23 दिन से वह अपनी बात जिला परशाशन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन परशाशन की तरह से कोही भी अधिकारी इनकी सूत लेने को तैयार रही हैं और जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती उनका ये धरना चलता रहेगा उरादाबाद से वाजिद अली की रिपोर्ट जैंतिया फ्रोच पोचर राइंदर सिंग कसे बोल रहा हूँ कि भर्पूर पानी रहता है और कपी समय से प्रिसानीए हमाराइं यह भी 530 ता यह सब भार है थोड़ी थोड़ी जमीने हैं वह सब अने जाने की बच्चों को दिक्कते इन पड़ाई से बच्यारूं महरु हैं विर्फुल पढ़ाई लिखाई नहीं हो पारी उनकी क्योंकि गांगन के पार जार जार जितने भी इंटरॉ स्कूल हैं जो भी हैं गांगन पार हैं आने जाने की समस्या कट जाएगी तो बच्चो ऐसे ही लेटेस्ट को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद अजे बेटी बंक्वेट एंटर्प्राइब